ओम श्यान्ती आज है 16 अक्तूबर 2020 की साकार मुरली पहले सुनते हैं मुरली की मुख्य पोइंट्स बाबा ने कहा इस समय तुम ब्राह्मन बच्चे गायन लायक हो सेवा कर रहे हो फिर तुम पूजा लायक बनेंगे जिन में दैवी गुण होंगे वही इस रुहानी सर्विस में लगे हुए होंगे बागी तो माया की बिमारी में फसे रहते हैं अनेक प्रकार के रोग है ना इन विकारों ने ही तुमको रोगी बनाया है जब बाबा को अच्छी रिती याद करेंगे ज्यान चिता पर बैठेंगे तब दिल पर चड़ेंगे ऐसे नहीं कि जो बहुत अच्छी वानी चलाते हैं वहे दिल पर चड़ते हैं बाब कहते हैं वास्तों में दिल पर तो अंत में चड़ेंगे नंबर वार पुरुशार्थ अनुसार जब देह अभीमान खत्म हो जाएगा बाबने कहा अपनी दिल से पुछो हम कितनों को आप समान बनाते हैं देखना है हमारे में कोई अउगुण तो नहीं है तुम्हें कोई भी आसुरी काम नहीं करना है यहां तो पवित्रता सिखाई जाती है फिर भी अगर कोई गिरेंगे तो उसमें बाब क्या कर सकते हैं फिर कहा कईयों को माया एकदम नाख से पकड़ लेती है चलन गंदी हो जार गुणा पाप चड़ जाता है और लास्ट में बाबा ने कहा तुम कोई भी विकार की बात इन कानों से ना सुनो मंजिल बहुत बड़ी है आँखें बड़ी धोखे बाज है तुफान तो बहुत आएंगे क्योंकि युद्ध के मैदान में होना लेकिन कभी भी कोई वि पाकियों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे तुम्हें संगम पर सेवा करके गायन लायक बनना है फिर भविश्य में पुरिशोत्तम बनने से तुम पूजा लायक बन जाएंगे प्रशन कौनसी बिमारी जड़ से स्माप्त हो तब बाप की दिल पर चड़ेंगे पहली है देह अभीमान की बिमारी इसी देह अभीमान के कारण सभी विकारों ने महारोगी बनाया है यह देह अभीमान स्माप्त हो जाए तो तुम बाप की दिल पर चड़ो दूसरा दिल पर चड़ना है तो विशाल बुद्धी बनो ज्यान चिता पर बैठो रुहानी सेवा में लग जाओ और वानी चलाने के साथ साथ बाप को अच्ची रिती याद करो गीत जाग सजनिया जाग नवयुग आया रे ओम श्यान्ती मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना रुहानी बाप ने इस साधारन पुराने तन दवरा मुख से कहा बाप कहते हैं मुझे पुराने तन में पुरानी राजधानी में आना पड़ा अभी यह रावन की राजधानी है तन भी पराया है क्योंकि इस शरीर में तो पहले से ही आत्मा है मैं पराये तन में प्रवेश करता हूँ अपना तन होता तो उसका नाम पढ़ता हमारा नाम बदलता नहीं मुझे फिर भी कहते हैं शुव बाबा गीत तो बच्चे रोज सुनते हैं नव युग अर्थात नई दुनिया सत्युग आया अब किसको कहते हैं जागो आत्माओं को क्योंकि आत्मय घोर अंधियारे में सोई पड़ी है कुछ भी समझ नहीं बाब को ही नहीं जानते अब बाब जगाने आये है अभी तुम बेहद के बाब को जानते हो उनसे बेहद का सुख मिलना है नए युग में सत्युग को नया कहा जाता है कल युग को पुराना युग कहेंगे विद्वान पंडित आदी कोई भी नहीं जानते कोई से भी पूछो नया युग फिर पुराना कैसे होता है तो कोई भी बता नहीं सकेंगे कहेंगे यह तो लाखों वर्ष की बात है अभी तुम जानते हो, हम नए युग से फिर पुराने युग में कैसे आए हैं? अर्थात स्वर्गवासी से नर्खवासी कैसे बने हैं? मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते, जिनकी पूजा करते हैं, उनकी बायोग्राफी को भी नहीं जानते, जैसे जगदंबा की पूजा करते हैं. अब वे अमबा कोन हैं? जानते नहीं. अमबा वास्तों में माताओं को कह जाता है. प्रंटु पूजा तो एक की होनी चाहिए. शुबाबा का भी एक ही अव्य भिचारी यादगार है. अमबा भी एक है. प्रंटु जगत अमबा को जानते नहीं यह है जगत अंबा और लक्ष्मी है जगत की महारानी तुमको पता है कि जगत अंबा कोन है और जगत महारानी कोन है यह बातें कभी कोई जान न सके लक्ष्मी को देवी और जगत अंबा को ब्रहमनी कहेंगे ब्रहमन संगम पर ही होते हैं इस संगम युग को कोई नहीं जानते हैं अर्था जगतमबा संगम युग पर ही होती है प्रजापिता ब्रहमा दवारा नई पुरुशोत्तम स्रिष्टी रची जाती है पुरुशोत्तम तुमको वहां देखने में आएंगे इस समय तुम ब्रह्मन गायन लायक हो, सेवा कर रहे हो, फिर तुम पूजा लायक बनेंगे ब्रह्मा को इतनी भुजाएं देते हैं, तो अमबा को भी क्यों नहीं देंगे उनके भी तो सब बच्चे हैं ना, माबाप ही प्रजा पिता बनते हैं बच्चों को प्रजा पिता नहीं कहेंगे लक्ष्मी नारेन को कभी सत्युग में जगत पिता जगत माता नहीं कहेंगे प्रजा पिता का नाम बाला है जगत पिता और जगत माता एक ही है बाकी हैं उनके बच्चे अजमेर में प्रजापिता ब्रह्मा के मंदिर में जाएंगे तो कहेंगे बाबा क्योंकि है ही प्रजापिता हद के पिताएं बच्चे पैदा करते हैं तो वे हद के प्रजापिता ठहरे यह है बेहद का शिव बाबा तो सब आत्माओं का बेहद का बाप है यह भी तुम बच्चों को कोंट्रास्ट लिखना है जगत अंबा सरस्वती है एक नाम कितने रख दिये है दुरगा, काली, आधी अंबा और बाबा के तुम सब बच्चे हो यह रचना है ना प्रजा पिता ब्रह्मा की बेटी है सरस्वती उनको अंबा केहते है बागी हैं बच्चे और बच्चियां हैं सब एडोप्टेड इतने सब बच्चे कहां से आ सकते हैं यह सब हैं मुखवनशावली मुख से इसरी को क्रियेट किया तो रचता हो गया केहते हैं यह मेरी है मैंने इनसे बच्चे पैदा किये है यह सब है एडोप्शन यह फिर है इश्वरिय मुख दवारा रचना आत्माईं तो है ही उनको एडोप्ट नहीं किया जाता है बाप कहते हैं तुम आत्माईं सदैव मेरे बच्चे हो अर्थात आत्मा रूप में तो हम है ही श्युबाबा के बच्चे फिर अभी श्युबाबा आकर प्रजापिता ब्रह्मा दवारा बच्चों को एडोप्ट करते हैं बच्चों आत्माउं को नहीं एडोप्ट करते बच्चे और बच्चियों को करते हैं अर्थात शरीर धारिय इन बातों को समझने से तुम यह लक्ष्मी नारायन बनते हो। कैसे बने यह हम समझा सकते हैं। क्या ऐसे कर्म किये जो यह विश्व के मालिक बने। तुम प्रदर्शनी आदी में भी पूच सकते हो। तुमको मालूम है इन्होंने ये स्वर्ग की राजधानी कैसे ली। तुम्हारे में भी यथार्थ रिती हर कोई नहीं समझा सकते। जिनमें दैवी गुण होंगे, इस रुहानी सर्विस में लगे हुए होंगे, वह समझा स बाकी तो माया की बिमारी में फसे रहते हैं, अनेक प्रकार की रोग है, देह अभी मान का भी रोग है, इन विकारों ने ही तुमको रोगी बनाया है। बाप कहते हैं, मैं तुमको पवित्र देवता बनाता हूं, तुम सर्वगुण संपन्न, पवित्र थे, अभी पतित बन गए हो बेहद का बाप ऐसे कहेंगे इसमें निंदा की बात नहीं यह समझाने की बात है भारत वासियों को बेहद का बाप कहते हैं मैं यहां भारत में आता हूँ भारत की महिमा तो अप्रम अपार है यहां आकर नर्क को स्वर्ग बनाते हैं सब को शांती देते हैं तो ऐसे ब आपकी भी महिमा अप्रम अपार है। पारावार नहीं। जगत अंबा और उनकी महिमा को कोई भी नहीं जानते। इनका भी कोंट्रास्ट तुम बता सकते हो। यह जगत अंबा की बायोग्राफी, यह लक्ष्मी की बायोग्राफी। वही जगत अंबा फिर लक्ष्मी बनती ह फिर लक्ष्मी 184 जन्मों के बाद जगत अंबा होगी चित्र भी अलग-अलग रखने चाहिए दिखाते हैं लक्ष्मी को कलश मिला प्रन्तु लक्ष्मी फिर संगम पर कहां से आई वह तो सत्यूग में हुई है यह सब बातें बाप समझाते हैं चित्र बनाने के उपर जो मुकरर है उनको विचार सागर मन्थन करना चाहिए तो फिर समझाना सहज होगा इतनी विशाल बुद्धी चाहिए तब दिल पर चड़े जब बाबा को अच्छी रिती याद करेंगे ज्यान चिता पर बैठेंगे तब दिल पर चड़ेंगे ऐसे न नहीं बाब कहते हैं दिल पर अंत में चड़ेंगे नंबर वार पुरुशार्थ अनुसार जब देह अभिमान खत्म हो जाएगा बाब ने संजाया है ब्रह्म ज्यानी ब्रह्म में लीन होने की मेहनत करते हैं प्रन्तु ऐसे कोई लीन हो नहीं सकता बाकी मेहनत करते हैं उत्तम पद पाते हैं ऐसे ऐसे महात्मा बनते हैं जो उनको प्लेटिनियम में वजन करते हैं क्योंकि ब्रह्म में लीन होने की मेहनत तो करते हैं न तो मेहनत का भी फल मिलता है बाकी मुक्ती जीवन-मुक्ती नहीं मिल सकती तुम बच्चे जानते हो अ अब यह पुरानी दुनिया गई की गई, इतने बोंप्स बनाए हैं, रखने के लिए थोड़े ही बनाए हैं, तुम जानते हो पुरानी दुनिया के विनाश के लिए यह बोंप्स काम आएंगे, अनेक प्रकार के बोंप्स हैं, बाप ज्यान और योग सिखलाते हैं, फिर राजेश्वर डबल सिर्ताज देवी देवता बनेंगे, कौन सा उंच पद है, ब्राहमन चोटी है उपर में, चोटी सबसे उपर है, अभी तुम बच्चों को पतित से पावन बनाने बाप आए हैं, फिर तुम भी पतित पावनी बनते हो, यह नशा है, हम सब को पावन बन राज राजेश्वर बना रहे हैं, नशा हो तो बहुत खुशी में रहें, अपनी दिल से पूछों, हम कितने को आप समान बनाते हैं, प्रजापिता ब्रह्मा और जगतंबा, दोनों एक जैसे हैं, ब्राहमनों की रचना रचते हैं, शुद्र से ब्राहमन बनने की युक्ती बाप ही बताते हैं, यह कोई शास्रों में नहीं है, यह है भी गीता का युग, महा भारत लडाई भी बरोबर हुई थी, राज योग एक को सिखाया होगा क्या, मनुश्यों की बुद्धी में फिर अर्जुन और क्रिश्न ही है, यहां तो धेर पड़ते हैं, बैठे भी दे अल्फ बे पड़ा रहे हैं, अल्फ और बे, यह है वर्षा, बाप कहते हैं, मुझे याद करो, तो तुम विश्व के मालिक बनेंगे, कोई भी आसुरी काम नहीं करना है, दैवी गुण धारन करने है, देखना है हमारे में कोई अउगुण तो नहीं है, मैं निर्गुण हा अरे में कोई गुण नहीं, अभी निर्गुण आश्रम भी है, प्रन्तु अर्थ कुछ भी नहीं, निर्गुण अर्थाद मेरे में कोई गुण नहीं, अब गुणवान बनाना तो बाप कही काम है, बाप के टाइटल की टोपी फिर अपने उपर रख दी है, बाप कितनी ब लक्ष्मी नारेण है सत्यूग के यहें चित्र हैं समझाने के लिए सरस्वती ब्रह्मा की बेटी हैं पढ़ते हैं मनुष्य से देवता बनने के लिए अभी तुम ब्रह्मन हो सत्यूगी देवता भी मनुष्य ही हैं प्रंतु उन्हों को देवता कहते मनुष्य कहने से जैसे उन्की इंसर्ट हो जाती, इसलिए देविदेवता वो भगवान भगवती कह देते हैं अगर राजा रानी को भगवान भगवती कहें तो फिर प्रजा को भी कहना पड़े। इसलिए देविदेवता कहा जाता है। त्रीमूर्ती का चित्र भी है सत्यूग में इतने थोड़े मनुश्य कलियूग में बहुत मनुश्य है वह कैसे समझाएं इसके लिए फिर गोला भी जरूर चाहिए प्रदर्चनी में इतने सब को बुलाते हैं कस्टम कलेक्टर को तो कभी कोई ने निमंत्रन नहीं दिया है त इसमें बड़ी विशाल बुद्धी चाहिए बाप का तो रिगार्ड रखना चाहिए हुसैन के घोड़े को कितना सजाते हैं पठका कितना छोटा होता घोड़ा कितना बड़ा होता है आत्मा भी कितनी छोटी बिंदी है उनका श्रिंगार कितना बड़ा है यह अकाल तुमाओं को राजयोग सिखलाता हूँ फिर सरव्यापी कैसे होंगे बाप, टीचर, गुरू सरव्यापी कैसे होंगे बाप कहते हैं मैं तो तुम्हारा बाप हूँ फिर ज्यान सागर हूँ तुमको बेहद की हिस्ट्री जोगरफी समझने से बेहद का राज्ये मिल दैवी गुण भी धारन करने चाहिए, माया एकदम नाक से पकड़ लेती है, चलन गंदी हो पड़ती, फिर लिखते हैं ऐसी ऐसी भूल हो गई, हमने काला मू कर लिया, यहां तो पवित्रता सिखाई जाती है, फिर अगर कोई गिरेंगे भी, तो फिर उसमें बाप क्या कर स पकते हैं, घर में कोई बच्चा गंदा हो पड़ता है, काला मू कर देता है, तो बाप कहते हैं तुम तो मर जाते तो अच्छा है, बेहद का बाप भल ड्रामा को जानते हैं, फिर भी कहेंगे तो सही न, तुम ओरों को शिक्षा देकर खुद गिरते हो, तो हजार गुणा पाप जड़ जाता है, कहते हैं माया ने थपड मार दिया, माया ऐसा घुसा मारती है, जो एकदम अकल ही गुम कर देती है, बाप समझाते रहते हैं, आखें बड़ी धोखे बाज हैं, कभी भी कोई विकर्म नहीं करना है, तुफान तो बहुत आएंगे, क्योंकि युद्ध के मैदान में हो ना, पता भी नहीं पड़ता कि क्या होगा, माया जट थपड लगा देती है, अभी तुम कितने समझार बनते हो, आत्म ही समझार बनती है ना, आत्म ही बेसमझ सी, अब बाप समझार बनाते हैं, बहुत देह अभिमान में हैं, समझ से नहीं कि हम आत्मा हैं, बाप हम आत्माओं को पढ़ाते हैं, हम आत्मा इन कानों से सुन रही हैं, अब बाप कहते हैं कोई भी विकार की बात इन कानों से नहीं सुनो, बाप तुम्हें विश्व का मालिक बनाते हैं, मंजिल बहुत बड़ी है, मौत जब नजदीक आएगा तो फिर तुमको डर लगे मनुष्यों को मरने के समय भी मित्र संबंधी आदी कहते हैं न कि भगवान को याद करो या कोई अपने गुरू आदी को याद करेंगे देहधारी को याद करना सिखलाते हैं बाप तु कहते हैं मामे कम याद करो यह तो तुम बच्चों की बुद्धी में हैं बाप फरमान करत माई में कम याद करो। देहधारीओं को याद नहीं करना है। माबाप भी देहधारी है ना। मैं तो विचित्र हूँ। विदेही हूँ। इसमें बैठ तुमको ज्ञान देता हूँ। तुम अभी ज्यान और योग सीखते हो। तुम कहते हो ज्यान सागर बाप दवारा हम ज्यान सीख रहे हैं राज राजेश्वरी बनने के लिए। ज्यान सागर ज्यान भी सिखलाते हैं राज योग भी सिखलाते हैं। अच्छा मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमसे गुड मौर्निंग धारना के लिए मुख्ये सार पहली पॉइंट समजार बन माया के तुफानों से कभी हार नहीं खाना है। आखे धोखा देती हैं इसलिए अपनी संभाल करनी है। कोई भी विकारी बातें इन कानों से नहीं सुननी है। दूसरी पॉइंट अपनी दिल से पूछना है कि हम कितनों को आप समान बनाते हैं। मास्टर पतित पावनी बन सबको पावन राज राजिश्वर बनाने की सेवा कर रहे हैं। हमारे में कोई अउगुण तो नहीं है। दैवी गुण कहां तक धारन किये हैं। वर्दान, सभी को ठिकाना देने वाले रहम दिल बाप के बच्चे रहम दिल भव। उनके संपर्क में जो भी आएगा, उसे बाप का परीचे जरूर देंगे। जैसे कोई घर में आता है, तो पहले उसे पानी पूछा जाता है। ऐसे ही चला जाए तो बुरा समझ से हैं। ऐसे जो भी संपर्ख में आता है उसे बाप के परिचे का पानी जरूर पुछो। अर्थाद दाता के बच्चे दाता बन कर कुछ न कुछ दो ताकि उसे भी ठिकाना मिल जाए। स्लोगन यथार्थ विराग्य व्रिती का सहज अर्थ है जितना न्यारा उतना प्यारा। अच्छा। ओम शान्ती आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुनें। उसके लिए उपर दिये गए बोक्स को टच करें। कर दो अर्थ बोक्स को टक का वई पका कारें। आपनले अर्वटymोटन के। झाल झाल